जब भी कोई contractor कोई tender लेता है तो यही सोच के लेता है कि उसको इस tender से profit होगा और profit को दिलाएगा billing engineer कि जब bill बनेगा तब ही तो profit होगा और maximum government के इंजिनियर को तो salary मिली रहा है तो वो contractor के profit के लोगता जड़ा महरत नहीं करते तो contractor को जब भी समझ आता है कि उसके जो इंजिनियर है जो government के इंजिनियर है वो सही तरीके से बिल नहीं बना पा रहा है जब profit निकाल के नहीं दे रहा है तो वो company billing इंजिनियर का में काम हो जाता है कि previous execute हो चुके work को as per drawing rate करना और आगे आने वाले कामों को पुरा का पुरा मैं अपना experience share करता हूँ आप से कि मेरे साथ क्या हुआ जब मैंने करियर स्टार्ट किया तो मैं अपने career में single engineer था मेरे उपर एक project manager थी और दो supervisor थे तो वह supervisor का काम होता था लेबरों का handle करना साइट में execute कर वाना चीज़ों को और मेरा काम क्या होता था ये चीज़ों को manage करन तो जो मैं जो project manager के role and responsibility था वह भी मैं सिखते गया किस तरीके से कि कौन से काम हो किस तरीके से plan करना है कि बिल बनाना है तो बिल में से कौन-कौन सा measurement लेना है मुझे अच्छे से याद है कि जब मैं starting क्या था तो हमारा जो building starting office बना था actually main gate और front office था project manager का office था store room बना रहे थे तो फिर से इ Batman Juniper चला जाओ फिर से विवारार धाते बनाते बनाते में पूरी की पूरी बीमिलिंग से समझ सकते हो कि पूरा aabeli inग होता है कि में बनाने का nature समझ पूरा ब την यह मतलब मूत से मोड़ मेंसर्मेंट क्या हो ठीछ सको एर्या में कलना थे और कि एक एक इन्युमेरेटेड आइटम्स होते हैं जिसको पीसेज़ वाइस में निकालते हैं वो आइटम को हम किस तरीके से मैजर करेंगे असलता है कि हर एक मोड़ आफ मैजरमेंट मैं सिग गया और उसी के बाद मेरी कंपनी ने मुझे प्रमोट करके एक चला कि मैडिकल जो ज्षिया विए मसमें के लिए मेरी ऑ और मेरी कंपनी ने मुझे को सब्सक्राइब करना होता है तो क्या हुआ कि उस प्रेसर के कारण और वह जवाबदारी लेने का आधा था बच्पन से कि हम कोई भी काम हो रहा है तो वह पूरा का पूरा बच्पन से सब्सक्राइब करने के लिए कि उसके बारा काम किया या जा जाके उनके आइटम को रख के में आटो केट से उसके मोड़ अफ मेजरमेंट को निकाल के बिल बना जा यह काम करते करते आट महीं हम बढ़ते हैं और इसलिए क्योंकि वह पूरी जबाबदार ही हम लेए एक एक excuse नहीं होता था रात को दो बजे तक काम करना पड़ता था सुबह आठ बजे मिलेगा इसलिए कि काम परसंट मैंने इंक्रिमेंट किया है अपनी सेलरी पे वो स्रिफ और स्रिफ इसलिए कि मैंने एक काम को लिए की कर दियाए आपको भी सारवी स्वेटा चीश क की ज़्या कर आता है आपको लिए नीचे कमेंट कीजिए मैं आपको डेफिनिये प्रॉम्स कर सकता हूं कि यह पूरा कॉर्पोरे ट्रेडिंग कोर्स का पेकेज इस विष्व में किसी सिंगल इंस्टियूट के पास नहीं है जि जो किजी अपने टेक्निकल स्किल जिससे कि आप सभी का ग्रोथ हो सके और हमारा जो एक सपना है सारे सिविल इंजिनियर को एक सिंगल प्रेटफॉर्म पे लागे खाड़े करने का वो विजन सिविल गुजी का पूरा हो से थैंक यू सो मच उसी जोर सो सीजुन के साथ अगल जोड़ी के साथ